केरल के एक स्कूल में RSS परमुग मोहन भागवत को सतंतरता दिवस पर धोजारोण से रोकने वाली कलेक्टर का तबादला कर दिया गया है उन्होंने मोहन भागवत को धोजारोण करने से रोका था हलंकि केरल सरकार का कहना है कि इस घटला से ट्रांसफर का कोई लेना देना नहीं है केरल के पलकड जिले के एक स्कूल ने मोहन भागवत को जंडा फेराने के लिए आमंत्रित किया था इसी दोरान कलेक्टर पी मेरी कुथी ने आदेश दे जाला कि कोई भी राजनेतिक वेक्ति इसकूल में ध्ध़जारण नहीं कर सकता हलंकि उनकी रोग के बावजूद भी मोहन भागवत ने ध्ध़जारण किया था मोहन भागवत के तिरंगा फेराने के बाद मेरी कुथी ने सरगार को दी गई रिपोर्ट में कहा था कि उन पर केज दर्ज होना चाहिए उन्होंने पुलिस को इसके निर्देश भी दे दिये थे हलंकि RSS ने भागवत का बचाव करते हुए कहा कि स्कूल परशासन की मर्जी के बाद ही उन्होंने ऐसा किया था फिलाल मेरी कुथी का इस्थानंतरन करते हुए सुरेश बाबू को पलकड का नया कलेक्टर नियुक्त किया है